गुड मॉर्निंग स्टुदेंट्स गुड आप्टुनोन और गुड इवनिंग विल्कम तो माई आनदी यूट्योब वीडियो आज हम बाइलोजी क्लास 11 का चाप्टर नुबर 7 पड़ेंगे इस पहले भी मैं इस चाप्टर पे कुछ वीडियो और लेडी अप्रोट कर चुकी हूँ तो जिन बचने मेरी प्रीवेस वीडियो नहीं देखे वह प्लीज जल्दी से जाकर मेरी प्रीवेस वीडियो देखे तभी आपको बेस क्लियर होगा कि चाप्टर नुबर 7 किसके पार ढ़र करते हैं चलो चलो करते मुसल टीशू से मुसल होता है इस सभी कोHayUR होग है प्रेजेटी होती है और यह बार काम लुद करते हैं do पूरी बोडी पार्ट को मुवमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं सबसे पहली बात तो मसल टीशू इसके अलावा वह रिलास करते हैं कॉंट्राक्ट होता है एक जो स्ट्रिमुलाइटम हमने पढ़ रखी है प्लांट की केस में सिमेलर वे में जो भी एन्वार्मेंट में चेंजिस होता है उसके अकॉर्डिंग एज़स्ट करने में मसल टीशू इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है ठीक है तो अब आते हैं अपनी NCRT पर NCRT मे हर मसल जो है long cylindrical fiber से बनी होती है जो parallel तरीके से अरेंज होती है ठीक है सारी मसल्स हमारे पास long होती है cylindrical वे में प्रेजिन्ट होती है और एक दूसरे के parallel arrangement में set होती है इस fibers are composed of numerous fine fibrils तो यह जो fibers है वो बहुत सारी चीजों से Fibrils, Fibrils के बारे में हमने previous वीडियो में भी पढ़ा था, तो जिसको ये term clear नहीं है, वो में previous वीडियो जरूर देखे, ठीक है, ये छोट-छोटी terms आपको clear हो जाएगी, and जिसे हम कहते हैं, Myofibrils, तो ये जो Fibers होते हैं, वो बहुत सारी छोट-छोटी Fibrils, protein structure के जो बने हुई Fibers होती है, उससे बने होते हैं, जिसे हम Myofibrils कहते हैं, muscle fiber contract करती है, and in response to stimulation, यानि कि जो environment में जितनी भी changes होते हैं, उससे क्या करते हैं, contact करती है, फिर relax करती है, and return to their uncontacted state in coordinated manner, यानि कि इनका जो coordination होते हैं students, वो बहुत ही अच्छी तरीके से coordinated होते हैं फैशन में, ताकि किस तरह किस समय किस चीज को response करना environment में, ये सब उन्ची जो पर ज्यान देते हैं, ठीक है, their action moves the body to adjust to the changes in the environment, तो इनके जो actions होते हैं, वो move करते हैं, movement में provide करते हैं बोड़ी को, ताकि वो adjust कर सके according to the changes in the environment, जितने भी changes होरें environment में, उसके according adjust कर सके, and to maintain their position of various parts of the body, ठीक है भई, ये maintain करते हैं, जो different parts of the body होते हैं, उसकी position को maintain करने में हेल्प करते हैं, इन जेनरल, जेनरल हमके करते हैं, कि मसल जो बहुत important role play करती है, इन movements of the body, सारी movements जो भी होती बोड़ी के उसमें बहुत important role play करती है, मसल जो है इसी तरीके से, त्री टाइपस में divided हैस्टूरेंट, नमबर वान, skeletal मसल, नमबर टू, smooth muscle, and नमबर त्री, cardiac muscle, आपने इन तीनों मसल्स के बारे में, अपनी previous classes में भी पढ़ रखा है, और आज हम इसके बारे में थोड़ा और पढ़ते हैं, नमबर वान होती हमार पार, skeletal muscle, जिसका diagram आपको फिर्स्ट फिगर में दिखा रखा है, नमबर टू होती है, कार्डिक, और नमबर टू होती है, स्मूथ मसल्स, ठीक है, अब परते हैं की functions का है, और यह कहां कहां पर प्रेजिंट होती है, सबसे बहले तो आते हैं हमार पार, skeletal muscle, और कार्डिक मसल क्या होती है, skeletal muscle, tissue is closely attached to skeleton bones, नाम से सजेस्ट हो जाता है, स्टूडेंट्स की, जो skeletal muscle है, उसकी टिशू होंगे, वह closely attached होंगे, skeletal bones से, जितने भी हमारे skeletal bones है, उनसे attached होंगे in a typical muscle, such as biceps, हमारे जो biceps होते है, strep, striated muscles, skeletal muscles, fibers, वह एक दूसरे से parallel fashion में coordinated होते हैं, यानि कि आपकी पास इस तरह से कुछ muscles है, दूसरी muscles भी है, इनके parallel ही arranged होती है, अभी आपने पढ़ा कि muscles होते हैं, long cylindrical way में present होती है, तो इसी तरह से parallel way में हमारी muscles जो है, वह present होती है, एक दूसरे के parallel होती है, आगे बढ़ते हैं, cardiac muscle जो होता है, वह contractile tissue होता है, जो सिरफ heart में present होता है, cell junction fuse करते हैं, जो cardiac muscles के plasma membrane है, उसको cell junction fuse करते हैं, and make them stick together, यानि कि आपकी पास cell junctions present हैं, या आपकी पास cell junctions present है, कोई भी cell junction present हो सकता है, gap junction, adhering junction, या आपके junctions पढ़ते हैं, tight junction, यह सारे junctions हैं हमारे पास, वह क्या करते हैं, जो cardiac muscle की cell है, उसकी cell membrane की साथ fuse कर जाता है, ठीक है, और यह साथ में stick हो जाते हैं, एक साथ जूर जाते हैं, communication junction जो हैं हमारे पास, at some fusion points, allow to cell to contract, और जो communication junction है, वह क्या करते हैं, कुछ points पर contract करने के लिए allow करते हैं, as a unit का मतलब है, एक साथ सारे contract करते हैं, that is, one cell receives a signal, जब एक cell receive करते हैं, signal को यह contract करते हैं, तो उसके साथ में जो उसके neighbors cell जुड़े होए हैं, वह भी stimulate करते हैं और contract करते हैं, ठीक है, आप थोड़ा ध्यान से समझते हैं, आपके बहुत सारे cardiac cells, बहुत सारे cells, इस बहुत सारे cells, तो cardiac cells आपके बस प्रेजन हैं, मैं डाइग्रापिटनिक में ऐसी आपके बहुत सारे cells हैं, communication junction क्या है, आपके पास यह सारा communication junction है, जो communication प्रवाइड करते हैं, दो cells की बीच में इनमें अलग से communication junction present होगा, अलग से communication junction present होगा, अब communication junction का क्या होता है, जो neighbors हैं, उनको भी activity में involved करना, यानि कि जो activity इस cell में हो रही है, वो activity आपकी दूसरे cell में भी होनी चाहिए, जो activity इसमें हो रही है, वो इसमें भी होनी चाहिए, तो क्या करते हैं, जब एक cell रिसीव करते हैं, जो भी signal इसे मिलते हैं, भार की जो environment में changes हो रहे हैं, तो उससे जो signal मिलते हैं, उससे क्या करते हैं, एक cell contract करते हैं, तो communication junction की help से, जो neighbor cells present हैं वहाँ पर वो भी contract करते हैं, ठीक है students, डाइग्राम से वैसे और clear हो जएगा, इसको एक सेकिंट इसको रफका देती हूँ, let me remove this all, तो अब आपको समझा लेका डाइग्राम से, कि skeletal muscle जो आपकी पस कुछ इस तरह से प्रेजेंट होती है, सारी parallelly arranged होती है, जो students, गयाब तो होगा ने, क्योंकि होती कितनी है, पूरी जगब फैली होती है, यह हमारी body में पूरे body parts के help करती है, movements प्रोबाइट करने में तो parallelly arranged होती है, एक दूसरे के parallelly arranged है, इनके बीच में इनकी nucleus present है, और थोड़े सी यह क्योंकि यह लिखा गया है, striated होती है थोड़ी, यानि कि इनके बीच में जैसे आपको light lines दिख रहे है, that is present, फिर cardiac muscle की बात करें, तो cardiac muscle हमारे heart में present होती है, और वो कुछ इस तरह से दिखाए देती है, heart में, smooth muscle की बात करते है, the smooth muscle fiber taper at both ends and do not show striations, आप देखो, अब आपको बताया कि जो अभी आपको बताया कि जो अभी आपको बताया तो इसके बीच में striations present थी, striations मतलब हमने ऐसे से इसमें बीच में देखा था, यह सारी striations present थी जो मैंने आपको बताया, तो यह striations जो है, वो smooth muscle में present नहीं है, that why it is named smooth, समझे, समूथ नाम क्यों रखागी, क्योंकि इसमें यह striations present ही नहीं है, striations जो है, वो skeletal muscles में present होती है, तो यहाँ पर आप डाइग्राम में भी देख रो, इनमें वोबल लाइन प्रिजेंट नहीं है, जैसे skeletal muscles में striations प्रिजेंट थी, जैसे कोई bundle पड़ा होते हैं, लपड़ियों का bundles हो गया, इस तरह सी muscles आपस में connective रहती है, connective tissue की sheet की वज़े से, the wall of internal organs, जो internal organs की wall होती है, जैसे कि blood vessels हो गया, stomach हो गया, intestine हो गया, वो इस तरह की muscle tissue को contain करते हैं, जैने कि smooth muscle tissue हमें body की किस parts में पाई जाती है, number one is blood vessels, number two is stomach, and number three is intestine, smooth muscle are involuntary, that is very important students, involuntary का मतलब क्या होता है, as their function cannot be directly controlled, इनके जो functions है, वो directly controlled नहीं किये जा सकते, for example, जो अभी हमने देखा skeleton muscle, skeletal muscle देखा, उसमें क्या था, वो voluntary थी, क्योंकि अकर हम कोई भी changes होगे environment में, तो उसके प्रती हम response करते हैं, वो muscles की वज़े से ही तो response होगा, बॉंस, muscles की सारे आपस में coordinated होते हैं, तो muscles की वज़े से वो क्योंकि important role play करती है movement में, तो हम अपने हाथ जिसे कई बार काफी तेज रोशनी पढ़ती हमारे आखो पे तो हम अपने हाथ आगे रख लेते हैं, लेकिन जो smooth muscle होती है मारे पास उसमें क्योंते हैं, जब भी हम कुछ सोचते हैं वो नहीं होता exact, जैसा हम सोचते हैं वैसा नहीं होता है, यानि कि blood vessels की कौन सी vessels में कितना blood move करेगा, या stomach में हमने कितना घान डाजिस कर लेगे, सब हमारे सोचने से नहीं होगा, आपके आगे आने वाली क्लासिस में भी muscle tissue और neural tissue को बहुत अच्छी से deeply explain किया जाएगा, लेकिन यह तो हम पहले भी बढ़े बढ़े में कि वह तीन तरह की होती है, skeletal, cardiac and smooth muscles, बस यह important है, इसमें तीनों के difference के लिए पता होंची है, कहां where present होती है, वह पता और चृए, Neural tissue exerts the greatest control over the body's responsiveness to changing condition, जो neural tissue होते है वो great control, बहुत बड़ा control होता है उसका हमारी body पर, जितने भी हम response करते हैं, body से जो responses आते हैं, changing condition, यानि कि वो ही same stimuli से, उस पे बहुत बड़ा control किसका होता है, neural tissue का, ठीके, अब neural neurons जो होते हैं, वो unit है neural system की, are excitable states, यानि कि जो neurons है, वो unit है हमारी किसकी neural system की, तो यह MCQs, need, NCRT point of view से बहुत important question मन जाता है, in fact आप से पीछे NCRT question में पूछा भी गया होगा, the neurology, neural glia cells, which constitute the rest of the neural system, protect and support neurons, जो neurons present होते हैं, उसके अंदर जो neural glia cells present होते हैं, neural glia cells present होते हैं, वो क्या करते हैं, जो neural system को protect करते हैं, और support करते हैं neurons को, neurons को support करते हैं, और neural system को protect करते हैं, neural glia make up more than one half of the volume of the neural tissue in our body, यानि कि जितना neural tissue हमारे पास present होगा, उसका आधे से ज़्यादा पार्ट तो सारा का सारा new glia की volume पे डिमेंड करता है, यानि कि उसके आधे से ज़्यादा पार्ट में neural glia present है, यानि कि जब कोई neuron stimulate करता है, एक electrical disturbance generate हो जाती है, which swiftly travels along its plasma membrane, जब कोई neuron stimulate होता है, यानि कि बाहर से हमें कोई changes दिखते हैं, हमें action लेना होता है, तो सबसे greatest response तो किसका होता है, neural tissue का, तो वो response करता है, कैसे response करता है, उसको कैसे पता चलता है कि हमें इस तरह से response करना है, तो वो आपको बता जा रहे है कि electrical disturbance create होती है, जो swiftly travel करती है, कहां तक plasma membrane तक travel करती है, arrival of the disturbance at the neural endings, और output zone, triggers, यह जितने भी हमारे neurons, endings, जो neurons की endings होती है, वहां तक जाता है, output zone कहते है, जिसे, triggers करता है event को that may cause stimulation and inhibition of adjustment neurons and other cells, यानि कि एक तरह से उसमें, जिसे signals प्रवाइड कर देता है, ताकि वो stimulate कर सके, या जो changes हो रहे हैं, उनसे stop हो सके, जो साथ के और neurons present होता है, उनको भी यह काम करने के लिए response करता है, यह आपको पूरा diagram दिखा रखा है, structure of a typical neuron, neuron का structure कैसा दिखता है, यह structure तो आप सभी ने बना रखा होगा 10th class में, ठीक है, तो इसकी practice, इसका diagram बहुत easy है, और other papers में, तो सबसे पहले, अगर हम उपर से शुरुबात करते हैं, तो diagram में सबसे उपर जो आपको जहां से signals generate होते हैं, ठीक है, जहां से signals generate होते है, that is known as dendrites, जितने भी यह साथ का portion दिख रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, यह सारे क्या हैं हमारे पर dendrites है, क्या से signals generate होते हैं, फिर जो हमारे neural tissue है, क्योंकि तो इसकी nucleus होगी है, center में हमने nucleus देख लेए इसकी, ठीक है, cell body, यह पूरा cytoplasm जिसे हम कहते हैं, आप आश्रमी, that is the cell body, यह cell body है, अब exon क्या होते हैं, जो long cylindrical, ascending part जो होते हैं, हमारे पास, that is known as exon, आपको mark करके दिखाएगे, इसके साथ, इनके बीच में कुछ cells, short-short present होते हैं, sheet type, जिसे श्रमन cells कहते हैं, ओपर आपको नाम में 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 जिन केंगे, that are known as shraman cells, and इसके बीच में, इसके बीच में जोसकी layer है, the orange one part is known as shraman cells, और जो इनकी yellow layer है, that is known as myline sheet, myline sheet का बहुत important role होते हैं, students, अब आगी बढ़ते हैं, node of renvier, यह node of renvier ऐसे आपकी कोर्स में नहीं है, इसको बारे में आप higher class में पढ़गे, कि इसका work किया है, आगे आने वाले chapters में, और last में जो neurons की पूरी जो exon की endings होती है, terminals को ending भी कहते हैं, एंडिंग, तो जो ending होती है, that is known as exon terminal, ending, let me write it clearly, तो जो ending होती है neuron exon की, that is known as exon terminals, तो इस तरह से पूरा आपको typical neuron का structure दिखाएगा है, dendrites, nucleus, cell body, exon, myline sheet, node of ranvir, seven cells, exon terminals, यहें कुछ parts हैं, इसको label करके diagram बहुत अच्छी से आते हैं, अगर आपको इस diagram में कोई doubt है, तो आप मुझे comment section में पूर सकते हैं, thank you so much students, अगर आपको video अच्छा लगा है, तो please like जरूर करे video को, comment करें, अगर आपको कोई भी doubt है, कोई भी doubt हो students, और अगर आप मुझे feedback देने चाहते हैं, कि आपको इस video कैसा लगा तो आप मुझे feedback दे सकते हैं in the comment section, share कर अपने दोस्तों के साथ हैं, subscribe करना ना भूले, thank you so much.